बिहार के एक शहर में आज भी भूतों का मेला लगता है। पूरी रात आत्माओं की लड़ाई होती है। वहां जाते ही लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और पहले तो कोई विश्वास ही नहीं कर पाता है कि आज भी जिस जमाने में हम जी रहे हैं यहाँ लोग भूत प्रेत में विश्वास रखते हैं और तांत्रिक के पास जाकर अजीबो गरीब टोटके करवाते हैं। और अब तो भूतों का मेला भी लगाया जा रहा है। बिहार के रोहतास जिले में भूतों का मेला लगता है, जहां आप जाएंगे तो आपको नजर आएगा कि कोई महिला अपना सिर हिलाते हुए डांस कर रही है तो कोई लड़का अपना माथा पटक रहा होता है। सिर्फ रोहतास में ही नहीं बल्कि कभी वैशाली में तो कभी गोपालगंज से भी ऐसी तस्वीर सामने आती रहती है। लेकिन रोहतास जिले में भूतों का जो मेला लगता है वो काफी अजीब है। पूरी रिपोर्ट आपको हम बताते हैं। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। दुनिया चांद पर जाने को तैयार है, जमाना एआई का आ गया है और यहाँ लोग आज भी भूत प्रेत में विश्वास रखते हैं। बिहार के हाजीपुर में कार्तिक पूर्णिमा के मौके पर हर साल दुनिया का सबसे बड़ा भूतों का मेला लगता है, जिस दौरान आस्था और अंधविश्वास में लीन लोग अजीबोगरीब हरकत वहां करते हुए आपको दिखाई देंगे। अनोखी तस्वीर सामने आती है और आश्चर्य होता है कि कैसे आज भी लोग भूत प्रेत में विश्वास रखते हैं। हाजीपुर के कौनहरा घाट पर बड़े-बड़े तांत्रिक भी आते हैं। भूत खेला और आस्था से जुड़ी अनोखी अनुष्ठान वहां पे की जाती है। लोगों के इस अंधविश्वास से जुड़ी कई मान्यताएं भी हैं जो वो कहते हैं कि इस मान्यताओं को मानते हुए दूर दूर से लोग यहाँ पहुंचते हैं और हर साल यहाँ काफी ज्यादा भीड़ लगती है और उस तरह का अनुष्ठान किया जाता है, जिसकी कई तस्वीरें और वीडियोस भी सामने आते रहते हैं। जमाना चांद और चंद्रयान की बात कर रहा है, लेकिन आज भी बिहार में कुछ लोग अंधविश्वास में डूबे हुए हैं, जिसमें रोहतास भी शामिल है। रोहतास जिले के घिन्हू ब्रह्म स्थान की बात अगर हम करें तो वहां शरदीय नवरात्र का नजारा बिल्कुल अलग होता है और डरावना भी। ग्रामीणों की माने तो उनका कहना है कि यहाँ भूत प्रेत इंसान की शक्ल में घूमते रहते हैं। पूरे नवरात्र भूत प्रेत का खेला वहां पे चलते रहता है, इसलिए वहां जाने वाले लोग अब वो चाहे पुरुष हों या फिर महिला, अजीबोगरीब हरकतें करते हुए आपको नजर आएंगे। भूतों का मेला लगने की वजह से कोई महिलाएं सिर हिलाते हुए आपको नजर आएंगी, कोई नाचते हुए, कोई अपने बालों को घुमाते हुए, तो कहीं जमीन पर लेटकर महिलाएं प्रेत आत्माओं से आजादी पाने की कोशिश कर रही होती हैं। हद तो तब पार हो जाती है जब भूत भगाने के चक्कर में लोगों की पिटाई की जाती है। जी हाँ, रोहतास के घिन्हू ब्रह्मस्थान में लगे भूतों के मेले में पहुंचे लोगों की माने तो उनका कहना है कि महिलाओं की पिटाई कर भूतों को भगाया जाता है। बाल खींच खींच कर तांत्रिक महिलाओं की पिटाई करते हैं और महिलाएं वो सब कुछ सहती हैं क्योंकि उन्हें विश्वास है कि ऐसा करने से उनके अंदर जो भूत है वो गायब हो जाएगा, सारी परेशानी उनकी गायब हो जाएगी। अगर उन्हें कोई बीमारी है तो वो उन्हें नहीं होगी, इसके लिए वो डॉक्टर के पास नहीं बल्कि तांत्रिक के पास जाती हैं। वहीं मेले में शरीक हुए लोगों ने कहा कि मेले में आने के बाद सब तरह के कष्ट दूर हो जाते हैं।
ये बड़ा दावा वहां के लोग करते हैं। और अब इसी अंधविश्वास के कारण ज्यादातर गरीब परिवार के लोग मेले में पहुंचते हैं। शरदीय नवरात्र में लगे भूतों के मेले में शरीक हुए लोगों का कहना है कि तांत्रिक बाबा पूजा पाठ कर उनकी सारी परेशानियों से उन्हें निजात दिलवा देते हैं। उन लोगों का ब्रह्म बाबा के लिए खास आस्था और विश्वास भी है। बाकी ऐसी तस्वीर नवरात्र के दौरान गोपालगंज जिले से भी सामने आती है। गोपालगंज जिले के लछुआर गांव से भी कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं। ऐसे में लोगों को अब समझने की जरूरत है कि आस्था और अंधविश्वास में काफी ज्यादा फर्क होता है। यूं पिटाई खाने और माथा घुमाने से अगर परेशानी दूर हो जाती तो हर कोई इसके लिए तैयार होता, मगर कई बार ऐसे ओझा तंत्र बाबा के चक्कर में पड़कर लोग जान भी गंवा देते हैं। बाकी अब आगे ऐसे लोगों के लिए कोई जागरूकता अभियान चलाई जाती है, प्रशासन अगर उस पर रोक लगाने की कोशिश करती है, क्या कुछ उस पर एक्शन लिया जाता है, देखने वाली बात होगी। अगर कोई इससे जुड़ी नई जानकारी सामने आएगी तो उसे आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप ऐसे लोगों पर, ऐसे अंधविश्वास के कारण लगते मेलों पर और बिहार में जिस तरीके से आज भी लोग ऐसी चीजों पर विश्वास रख रहे हैं, इसको लेकर आपकी क्या कुछ प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहे Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।